दोस्तों, जब भी हम pan card को ऑनलाइन डाउनलोड करते हैं, यानी कि अगर हम ई पैन कार्ड को ऑनलाइन डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पर हमारा जो pan card होता है वो उसका signature verify नहीं होता है। क्योंकि दोस्तों अगर verify ही नहीं होगा तो हम उसको एक एज ए डॉक्यूमेंट कहीं भी यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए जब भी आप ऑनलाइन pan card को डाउनलोड करते हैं तो उसका signature verify होना बहुत ज़रूरी है। तो कैसे आपको अपने सिग्नेचर को verify करना है अपने pan card पर, इस वीडियो में हम वही सीखने वाले हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आप समझ पाएंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar Tech. तो चलिए दोस्तों चलते हैं आगे और स्टेप बाय स्टेप सीख लेते हैं। तो दोस्तों आप देख पाएंगे हमारे पास एक pan card है और यहाँ पर देखिएगा signature not verified. तो इसको हमें verify kaise करना है, चलिए हम इसको क्लोज कर लेते हैं। अब दोस्तों जो भी आपका ई पैन कार्ड है, आपको सबसे पहले यहाँ पर इसको ओपन करना होगा अडोब रीडर के ऊपर, यानी कि जैसे आप इसको राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिएगा ओपन विद करेंगे और यहाँ पर देखिएगा अडोब एक्रोबेट रीडर डीसी। और इस एप्लीकेशन को आपको सबसे पहले डाउनलोड करना होगा गूगल से, यानी कि गूगल पर आप सर्च करेंगे अडोब रीडर डाउनलोड, तो आप आसानी से इस सॉफ्टवेयर को अपने पीसी पर पहले डाउनलोड कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों आपको इसको ओपन विद अडोब रीडर पे क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे, अब आपका जो भी pan card का, आपका ई पैन कार्ड का पासवर्ड है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, तो आप यहाँ पर एंटर कर लेंगे और ओके कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा कि वैलिडिटी अननोन है, तो आपको बस यहाँ पर क्लिक करना होगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अडोब रीडर सॉफ्टवेयर के ऊपर अगर इसको ओपन करेंगे तभी ये वर्क करेगा। चलिए हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। ये क्वेश्चन मार्क जो चिन्ह है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर सिग्नेचर आपको क्लिक करना पड़ेगा इस ऑप्शन पे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर देखिएगा आपके सामने ऑप्शंस आएगा, तो आप यहाँ पर जो है शो सिग्नेचर करेंगे। जैसे आप क्लिक करते हैं उसके बाद देखिएगा ट्रस्ट पे आपको ऊपर जाना है और जैसे आप ट्रस्ट पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने इस तरीके से आएगा। तो आप यहाँ पर जो है ऐड टू ट्रस्ट सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे, ओके कर देंगे। और जैसे आप ओके करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको इसको सर्टिफिकेट डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करना होगा और इसको भी आपको ऊपर से टिक करना होगा। जैसे ही आप दोनों ऑप्शंस को टिक कर लेंगे उसके बाद आपको ओके करना होगा। जैसे आप ओके करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आपके सामने इस तरीके से ऑप्शंस आएगा, तो आप इसको ओके कर देंगे। जैसे ओके करोगे आप यहाँ पर देखिएगा वैलिडेट सिग्नेचर पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आप क्लोज कर दीजिएगा और जैसे आप इसको क्लोज करेंगे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका सिग्नेचर वैलिडेट हो चुका है बहुत ही आसानी से। तो इस तरीके से आप किसी भी pan card के यानी कि ई पैन कार्ड के सिग्नेचर को इस तरीके से verify कर सकते हैं। I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको ई पैन कार्ड से सिग्नेचर को verify करना है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों यारों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। और हाँ दोस्तों, अगर आपका कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप comment कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्टली मुझे Facebook, Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजफुल वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑल पे ज़रूर प्रेस करना ताकि हमारी तरफ से आ, आपको ऐसे ही लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट मिले सबसे पहले।